तो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं calendar क्लास के बारे में। calendar क्लास एक बहुत ही कमाल की क्लास है और इस क्लास को मैं कमाल की क्लास इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप शायद जो चीज़ें मैनुअली इंप्लीमेंट करो, ये calendar क्लास आपको ऑटोमेटिकली करके देती है। इंटेलिजे आइडिया फायर करा है मैंने अभी और नाइन्टी एट्थ वीडियो है ये हमारा, तो यहाँ पर जल्दी से एक नई फाइल बनाऊंगा मैं, नाइन्टी एट्थ फाइल। तो new Java class C W H underscore और नाइन्टी एट्थ है हमारा ये वीडियो, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा calendar क्लास, calendar क्लास, ठीक है। और कैलेंडर की स्पेलिंग गलत हो गई, कोई बात नहीं। Calendar class in Java, Java 14 docs. अरे मैंने क्या कर दिया, Java 124 जब तक आएगा तब तक पता नहीं हम लोग कहाँ होंगे, बट, uh, calendar क्लास, ठीक है। calendar क्लास क्या है? calendar क्लास सबसे पहले एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास है, ठीक है, ये बात सबको ध्यान में रखना है। calendar क्लास एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास है, एक ऐसी क्लास नहीं है जिसका आप एक इंस्टेंस बना सको। लेकिन calendar क्लास के अंदर एक स्टैटिक मेथड होता है जो कि आपको एक इंस्टेंस दे देता है क्लास का। What does it mean, let me explain. हम लोग यहाँ पर करेंगे क्या, हम लोग सबसे पहले तो यहाँ पर मेन मेथड बना लेते हैं, और मेन मेथड बनाने के बाद आप लोग यहाँ पर देखो, अगर मैं लिखूँ कैलेंडर और कैलेंडर लिखने के बाद मैं लिखूँ c is equal to calendar dot get instance, तो मुझे कैलेंडर इंस्टेंस मिल जाएगा। अब मैं अगर system dot out dot print L N करके C dot get calendar type लिखूँ और उसके बाद मैं इसको राइट क्लिक करके रन करूँ, तो आप लोग देखो ये मुझे कैलेंडर का टाइप जो है वो प्रिंट करके दे देगा। ग्रेगोरियन कैलेंडर है ये, कैलेंडर का टाइप है ग्रेगोरी, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट इसने मुझे जो कैलेंडर दिया वो ग्रेगोरियन कैलेंडर था। What is Gregorian calendar, ठीक है, तो मैं यहाँ पर बताता हूँ आप लोग को। ग्रेगोरियन कैलेंडर, ग्रेगोरियन कैलेंडर वो कैलेंडर है जो हम और आप और मोस्टली सारी दुनिया इस्तेमाल करती है। बारह महीने होते हैं, अट्ठाईस से लेके इकतीस दिन के बीच में, यार वही जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल जो कि मुझे और आपको मालूम है, वही ग्रेगोरियन कैलेंडर है। इस कैलेंडर का नाम है ग्रेगोरियन कैलेंडर। कंफ्यूज मत हो जाना कहीं कि यार ये कौन सा कैलेंडर ले आए, हमने तो कैलेंडर सुना है, हमारे घर पे तो कैलेंडर छप के आता है, ग्रेगोरियन कैलेंडर क्या है, वो ग्रेगोरियन ही होता है, ठीक है। सो ग्रेगोरियन कैलेंडर, और भी बहुत सारे कैलेंडर्स हैं, Islamic calendar, Julian calendar, Rumi calendar, Hebrew calendar. क्या मुझे इन सब के बारे में पता है? ऑब्वियसली not यार, मुझे नहीं पता इन सब के बारे में डिटेल्स, बट देख लेना आप लोग, ठीक है, कि कैसे uh, क्या चीज़ की डिटेल क्या है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लोग एक काम करेंगे कि इसको बंद कर देंगे और calendar क्लास के कुछ मेथड्स को देखेंगे। अच्छा, अगर मैं टाइम जोन प्रिंट करना चाहूँ calendar क्लास का तो मैं किस तरह से करूँगा? मैं यहाँ पर system dot out dot print L N लिखूँगा, यहाँ पर system dot out dot print L N, और system dot out dot print L N लिखने के बाद मैं लिखूँगा C dot get time zone, get time zone, ठीक है।
गेट टाइम जोन में लिखूंगा, राइट क्लिक करके रन करूँगा और आप लोग देखो यहाँ पर मुझे जो है टाइम जोन देखने को मिल जाएगा। तो ये कह रहा है कि भाई ये वाला टाइम जोन आपका इस कैलेंडर इंस्टेंस के करस्पॉन्डिंग है और ये ऑब्वियसली एशिया कैलकाटा है क्योंकि मैं यहाँ पर इंडिया से वीडियोस बना रहा हूँ। अगर मैं कहीं बाहर से वीडियोस बना रहा होता तो शायद ये मुझे वो टाइम जोन देता है। तो जो भी डिफ़ॉल्ट टाइम जोन है वो यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलता है। अब यहाँ पर आप लोग देखो कि system dot out dot print L N C dot get time zone ने इसको प्रिंट किया। अब अगर मान लो मैं चाहता हूँ कि जो मेरा टाइम जोन है वो मैं चेंज करूँ, या फिर मैं मान लो एक ऐसा कैलेंडर इंस्टेंस चाहता हूँ, यानी कि जो मैंने ये कैलेंडर इंस्टेंस बनाया, मैं एक काम करूँगा ज़रा, मैं इन सबको कमेंट आउट करूँगा और रेप्लिकेट भी करूँगा। इनफैक्ट एक काम करता हूँ यार, ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करूँगा आप लोगों को, कंट्रोल जेड कंट्रोल डी दबाऊँगा और इसको मैंने रेप्लिकेट कर लिया। अब मैं इसको कमेंट आउट कर दूंगा क्योंकि सारा कोड मैं चाहता हूँ आपके पास रहे। मैं जब गेट इंस्टेंस कर रहा हूँ ना कैलेंडर का, तो मैं चाहता हूँ कि मुझे एक ऐसा इंस्टेंस मिले जिसका एक गिवन टाइम जोन हो। तो मैं यहाँ पर क्या लिखूँगा, टाइम जोन, और लिखूँगा time zone dot get time zone, और इसके बाद यहाँ पर जो टाइम जोन की आईडी है वो दे दूँगा। तो मैं एक काम करूँगा, इंटरनेट पर सर्च करूँगा टाइम जोन्स, ठीक है। टाइम जोन क्या होता है by the way? Time zone जैसे कि हमारा I S T है, हम G M T plus five thirty follow करते हैं। अगर आप जाते हो सिंगापुर के टाइम जोन पर तो वो G M T plus eight है, ठीक है, और वो एस एस टी फॉलो करता है। एस एस टी सोशल स्टडीज़ नहीं है, सिंगापुर स्टैंडर्ड टाइम है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंगापुर स्टैंडर्ड टाइम वो फॉलो करता है। अब अगर मान लो मुझे इसकी आईडी चाहिए तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ सिंगापुर टाइम जोन आईडी। क्या आईडी है सिंगापुर? एशिया स्लैश सिंगापुर, ठीक है। तो मैं ज़रा यहाँ पर ये आईडी डाल के देखता हूँ, देखता हूँ क्या मुझे एशिया स्लैश सिंगापुर जो मैंने यहाँ पर ये आईडी दी इसके करस्पॉन्डिंग देखने को मिलता है टाइम जोन। यस, मुझे देखने को मिलता है। अब यहाँ पर जहाँ पर मैंने गेट टाइम जोन लिखा है, अगर मैं यहाँ पर लिखूँ C dot get time zone dot get I D, तो ये क्या बताएगा मुझे, इस टाइम जोन की आईडी भी बता देगा। और इस टाइम जोन की आईडी क्या है, एशिया स्लैश सिंगापुर, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर एशिया स्लैश सिंगापुर नहीं देता तब क्या होता? अगर मैं यहाँ पर एशिया स्लैश सिंगापुर नहीं देता तो आप लोग देखो यहाँ पर मुझे एरर देखने को मिल रहा है, व्हाट इज़ दिस? ओके, तो मैं अब इसको ज़रा सेव करता हूँ और time zone dot get time zone मैं ये नहीं दूंगा यहाँ पर, ठीक है। और मैं इसको डायरेक्टली रन करूँगा गेट इंस्टेंस करके, और यहाँ पर देखो एशिया कैलकाटा दे रहा है। तो इस तरह से हम लोग जो है इस्तेमाल कर सकते हैं इन सारी क्लासेस को। अभी मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ये जो मैंने कैलेंडर क्लास के बारे में जावा डॉक्स का पेज खोला हुआ है, इसको ज़रा देखूंगा और आप लोग इसको पढ़ सकते हैं अगर आप लोग इसके सारे मेथड्स को अच्छी तरह से रन करना चाहते हैं। अगर आप किसी ऐसी फील्ड में हैं कि यार आप लोगों को डेट टाइम कैलेंडर्स के साथ बहुत ज़्यादा डील करना है तो आप इस पेज को पढ़ सकते हैं। ये पेज आपको जो है एकदम, अ, सब कुछ बताएगा। थोड़ा सा बोरिंग ज़रूर हो जाएगा, मैं बता रहा हूँ आपको, थोड़ा सा बोरिंग ज़रूर हो जाएगा, लेकिन हाँ आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी। अब देखो एक ग्रेगोरियन कैलेंडर क्लास भी होती है, जैसे कि मैंने बताया था कि जो आपकी कैलेंडर क्लास होती है वो एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास होती है, ग्रेगोरियन कैलेंडर एक कॉन्क्रीट क्लास होती है। तो यहाँ पर देखो nested class summary, field summary, अब मेथड समरी भी आएगी यहाँ पर नीचे, कंस्ट्रक्टर समरी देखो यहाँ पर आ गई है। आप यहाँ पर टाइम जोन वगैरह दे सकते हैं। फिर मेथड्स की बात करें तो यहाँ पर देखो कि आप स्पेसिफाइड अमाउंट ऑफ टाइम जो है वो जोड़ घटाव कर सकते हो और आप कंपेयर कर सकते हो और काफ़ी चीज़ें आप लोग कर सकते हो यार। देखो यहाँ पर आप लोग बहुत कुछ कर सकते हो, बहुत सारे मेथड्स हैं। क्या आपको इनको याद करना है? ऑब्वियसली नॉट. याद कैसे करोगे यार, याद कर भी लोगे तो फिर क्या कर लोगे याद करके? इनको याद नहीं करना है, इस बात को याद रखना है कि कैसे मैंने ये सब आपको करके दिखाया, कैसे मैं इस पेज पर आया था डॉक्यूमेंटेशन की और कैसे मैंने ये सारी चीज़ें आप लोगों को दिखाई। सो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गई ये चीज़ कि किस तरह से calendar क्लास जो है काम करती है Java के अंदर। आप इसके मेथड्स को एक्सप्लोर करना और आने वाले वीडियोस में हम लोग जो है इसका और डीप डाइव लेंगे। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही। अगर आप लोगों ने अभी तक ये कोर्स एक्सेस नहीं किया तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना। हम लोग सेंचुरी हिट करने वाले हैं इस कोर्स में, नाइन्टी एट्थ वीडियो बन रहा है और जब आप देख रहे होगे तो बन चुका होगा। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो नाइन्टी एट वीडियो बन चुका है, बट एक्चुअल में जिस टाइम में मैं हूँ अभी उसमें बन रहा है। कितनी अजीब सी बात है ना। एनीवेज, सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.